तो एनटीपीसी की वैकेंसीज जो आपको देखने को मिल रही है दस हज़ार आठ सौ चवालीस। मेरे हिसाब से ये जो वैकेंसीज़ है ना, बाकी लोग तो बोलेंगे कि यार बम्पर वैकेंसीज़ है, आपका आप सभी को तैयारी करनी चाहिए, तो वो तो सिर्फ आपको ही पता है कि भाई उनको तो अपना कोर्स बेचना है या फिर किसी तरीके से अपना चीज़ों को आगे चलाना है, इस कारण से वो लोगों को फ़र्क नहीं पड़ता है। बट यहाँ पर मुझे अगर लिटरली अगर आप पूछोगे कि जो वैकेंसीज आई है एनटीपीसी की या फिर आने वाली है, क्योंकि ये अभी आपका ऑफिशियल नहीं है, बट मैं मान के चल रहा हूँ कि भाई इसकी प्रोबेबिलिटी 50 टू 60 परसेंट सही होने के चांसेस भी है, ठीक है। अगर बात करेंगे मेरे हिसाब से कम से कम मैंने एक्सपेक्ट किया था पंद्रह हज़ार प्लस वैकेंसीज आपकी आनी चाहिए, ठीक है। कम से कम इतने वैकेंसीज आती तो अच्छा होता, तैयारी करने में भी मन लग रहा था, क्योंकि आपको पता है जो नंबर ऑफ़ एप्लीकेंट होते हैं काफ़ी ज़्यादा लोग होते हैं, ठीक है, करोड़ों तक संख्या पहुंच जाती है। तो मुझे लगता है कि रेलवे को इस चीज़ पे ध्यान देना चाहिए ताकि, क्योंकि देखो एक तो आपका रेगुलर निकालता नहीं है, चार चार साल पाँच पाँच साल वेट करा के वैकेंसीज निकालता है, तो यहाँ पर मुझे लगता है कि बहुत कम वैकेंसीज आपका जो असेसमेंट जो आपको देखने को मिल रहा है वैकेंसीज़ का, वो बहुत कम है मेरे ख्याल से, ठीक है। बात बाकी चलो देखेंगे क्या है, जब ऑफिशियल आएगा उसके बाद आपको क्लैरिटी मिलेगा कि भाई क्या था, सही था या गलत था, ठीक है। फिलहाल यहाँ पर आज हम लोग एनटीपीसी प्रीवियस ईयर जो आपका पेपर हुआ था 2021 में, उसका एक बार क्वेश्चन का एनालिसिस करेंगे कि किस तरीके से आपका पेपर का पैटर्न था। यहाँ पर जितने भी लोग नए लोग होंगे या फिर पुराने लोग होंगे जो तैयारी कर रहे हैं एनटीपीसी का, या फिर जो नए लोग अब जुड़ेंगे इस एनटीपीसी के एग्ज़ाम की तैयारी में, तो एक बार आप लोग पेपर का पैटर्न देख लो ताकि उसी तरीके के क्वेश्चन की आप लोग आगे भी प्रैक्टिस कर सको, ठीक है। यहाँ पास अगर बात करें, एक बार मैं पेपर का एग्जाम पैटर्न बता दूँ, आपको पता होना चाहिए, जैसे सी बी टी वन, ठीक है, चाहे आप इंटर लेवल पर फॉर्म भरो या ग्रेजुएट लेवल पर फॉर्म भरो, सी बी टी वन दोनों के लिए कॉमन होता है। यहाँ पास आपका थर्टी क्वेश्चन मैथ के होते हैं, थर्टी क्वेश्चन आपके रीजनिंग के होते हैं, और आपके बचे फोर्टी क्वेश्चन वो जी के, जी एस या फिर स्टैटिक सारा कुछ इसमें इंक्लूड होता है। हंड्रेड मार्क्स का आपका पेपर होता है। फिर सेकंड सी बी टी जो होता है वो वन ट्वेंटी मार्क्स का होता है, ठीक है। तो फिलहाल जो हम लोग पेपर जो डिस्कस करने जा रहे हैं, ये पेपर आपका 22 जनवरी 2021 को पूछा गया था, ठीक है। तो इसका क्वेश्चन का एक बार एनालिसिस करके देखते हैं और फिर आप लोग मुझे बताना कि किस तरीके से इसका पेपर मैं प्रीवियस पेपर सॉल्व कराऊंगा, वो भी मैं आपको कराऊंगा, ठीक है। चलो तो क्वेश्चन का क्वेश्चन एनालिसिस करते हैं कि किस किस तरीके से क्वेश्चन आपके पूछे गए थे। और एक चीज़ ये भी आपको पता होना चाहिए, वन मार्क्स ईच क्वेश्चन का होता है और जो नेगेटिव मार्किंग होता है वन वन बाई थर्ड का होता है, यानी तीन क्वेश्चन आपने गलत किया उसके लिए एक मार्क्स आपको देने पड़ेंगे आपको, ठीक है। चलो तो क्वेश्चन की ओर आते हैं, जल्दी जल्दी एक बार फोकस कर लेते हैं सारे क्वेश्चन को, ठीक है, क्योंकि ये एक, एक छोटा सा एनालिसिस वीडियोस है जहाँ पर मैं आपको वन से लेकर हंड्रेड क्वेश्चन दिखाता हूँ कि किस किस तरीके से क्वेश्चन पूछे गए थे। सबसे पहले देखो क्वेश्चन पेटा इंडिया की शुरुआत कब हुई थी, तो ये क्वेश्चन देख लो, जीके का क्वेश्चन था, 2000 में स्टार्ट हुआ था। एक क्वेश्चन आपका ट्रिग्नोमेट्री से पूछा गया था, क्वेश्चन आप देख लो ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन था। एक और क्वेश्चन है जहां पर आपको त्रिभुज का भुजा दे रखा था, आपको क्षेत्रफल पूछा था, यानी एरिया निकालने के दिया था ट्रायंगल का।
एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, अक्टूबर 2020 तक प्राप्त जानकारी के अनुसार इंस्टाग्राम के प्रमुख के पद पर पदासीन उस व्यक्ति का नाम बताइए जो इंजीनियरिंग उत्पादन एवं संचालन सहित व्यापारिक कार्यों को देखरेख करते हैं। तो ये देखो करंट अफेयर का क्वेश्चन था, करंट अफेयर का भी क्वेश्चन एग्जाम में आपका बनता है। एक क्वेश्चन पूछा गया था, पशुओं के प्रति क्रूरता रोकथाम अधिनियम 1960 के धारा चार के तहत वर्ष उन्नीस सौ बासठ में स्थापित भारतीय पशु कल्याण बोर्ड एक संवैधानिक सलाहकार निकाय है जिसकी स्थापना पशु कल्याण संबंधी कानूनों पर भारत सरकार को सलाह देने के लिए की गई थी। तो यह किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? तो ये भी आपका एक जीके का क्वेश्चन है जो आपका पेपर में पूछा गया था। एक क्वेश्चन आपका मैथ का फिर से पूछा गया था रेशियो प्रोपोर्शनल से। एक क्वेश्चन आपका सात नंबर क्वेश्चन दिख रहा है, ये है रीजनिंग का क्वेश्चन, कोडिंग डिकोडिंग से क्वेश्चन पूछा गया था। एक क्वेश्चन पूछा गया था, आयुष विभाग का पूर्व नाम क्या था? तो ये भी आपका एक जीके का क्वेश्चन बन गया। और आप सभी को मैं बताना चाहूँगा, देखो जीके, स्टैटिक्स या करंट अफेयर सभी से क्वेश्चन आपके बनते हैं, ठीक है। एक और क्वेश्चन, बर्दोछाम का लोक नृत्य, मतलब बर्दोछाम कौन सा राज्य का लोक नृत्य था, ये भी क्वेश्चन पूछा गया था स्टैटिक जीके से, यानी डांस से आपका क्वेश्चन था। डांस नहीं, ये आपका हो गया एक लोक नृत्य, ठीक है। एक क्वेश्चन इंटर क्रॉपिंग, ठीक है, अंतर फसल प्रक्रिया इनमें से किससे दर्शाती है, तो ये भी आपका हो गया जीके का क्वेश्चन हो गया। एक क्वेश्चन पूछा गया था, ये आपका देखो ये रीजनिंग का क्वेश्चन हो गया, यानी शब्द अगर पुस्तक से रिलेटेड है तो उसी तरीके से आपको बताना था, तो पत्ते आपका पेड़ से रिलेटेड है, एक रीजनिंग का क्वेश्चन हो गया। फिर से एक और क्वेश्चन जो कि ट्रिग्नोमेट्री पर बेस्ड क्वेश्चन है, आपको X square minus Y square का मान पूछा गया था। एक क्वेश्चन पूछा गया था, यदि लोगों को एक विशेष समूह को केरल में तेलुगु माध्यम के स्कूल खोलने की अनुमति नहीं दी जाती है तो इसे किस मौलिक अधिकार का उल्लंघन माना जाएगा? तो ये भी एक जीके का टाइप का क्वेश्चन हो गया, पॉलिटिक्स से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रजनी की घड़ी के अनुसार अगर इस समय पौने छः हुए हैं तो यदि घंटे की सुई दक्षिण की ओर है तो मिनट की सुई किस दिशा में होगी? ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया था, रीजनिंग का क्वेश्चन है। एक क्वेश्चन पूछा गया था, केंद्रीय पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री द्वारा जनवरी 2018 में शुरू किए गए उस अभियान का नाम बताइए जो पर्यावरण संरक्षण से जुड़े कार्यों को मजबूती प्रदान करने के लिए व्यक्तियों के संगठन द्वारा किए गए छोटे-छोटे सकारात्मक कार्यों को प्रोत्साहन प्रदान करता है। तो ये भी क्वेश्चन देख लो, जीके का क्वेश्चन है, ठीक है। जो क्वेश्चन करंट अफेयर में लंबा समय हो जाता है तो वो एक लिस्ट जीके का बन जाता है क्वेश्चन। मतलब एक क्वेश्चन पूछा गया था, लाला लाजपत राय का मृत्यु ब्रिटिश सरकार के किस निर्णय का विरोध करते हुए हुई थी? तो साइमन कमीशन इसका आंसर हो जाएगा। तो देख लो हिस्ट्री का क्वेश्चन आ गया।
एक और मैथ का क्वेश्चन है, ठीक है। और एक चीज़ मैं आपको और बता दूं, देखो जो थर्टी क्वेश्चन मैंने बताया मैथ का या फिर थर्टी क्वेश्चन आपका रीजनिंग का और फोर्टी क्वेश्चन जीके का, तो ये जरूरी नहीं है कि थर्टी थर्टी ही रहता ही है कंपलसरी। ये आपको थर्टी का थर्टी थ्री भी मैथ क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा या फिर किसी किसी शिफ्ट में अट्ठाईस क्वेश्चन भी देखने को मिलेगा। तो ये इसी तरीके से रहता है एग्जाम का पैटर्न जरूर, बट क्वेश्चन प्लस माइनस आपका होता है, ठीक है। और रैंडम क्वेश्चन पूछा जाता है आपका पेपर में। एक क्वेश्चन ट्रिग्नोमेट्री का फिर से देखो, ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन पूछा गया था। एक और क्वेश्चन है, ये आपका देख लो, ये आपका पूछा गया था, ये भी आपका एक सिंप्लीफिकेशन से था, ठीक है। ये क्वेश्चन आपका एक हो गया सिंप्लीफिकेशन से, सरलीकरण से हो गया। बीस नंबर क्वेश्चन। इक्कीस नंबर क्वेश्चन, उस योजना का नाम बताइए जो अठारह से सत्तर वर्ष के आयु के वर्ग के लोगों को दुर्घटनावश मृत्यु एवं पूर्ण विकलांगता के मामले में दो लाख रुपए और आंशिक विकलांगता के मामले में एक लाख रुपए का जोखिम कवरेज प्रदान करती है। तो ये भी जीके का क्वेश्चन हो गया, जिसका आंसर होगा प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना। एक और क्वेश्चन है, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा शुरू की गई उस योजना का नाम बताइए। तो योजना से क्वेश्चन, ये भी जीके का क्वेश्चन हो गया। और योजना से काफ़ी क्वेश्चन आपके एनटीपीसी एग्जाम में पूछे गए थे, और ऐसा नहीं है योजना से क्वेश्चन रेलवे के ऑलमोस्ट हर एग्जाम में पूछा जाता है, तो योजना पे ज़्यादा फोकस आप लोग करना, ठीक है। एक और क्वेश्चन, वायु के संपर्क में आने के कुछ समय बाद चांदी सिल्वर के गहने काले पड़ जाते हैं, तो एक साइंस का क्वेश्चन पूछा गया था। एक और क्वेश्चन, सैंगपो और दिहांग किस नदी के अन्य नाम है, तो ये हो गया जीके का क्वेश्चन, स्टैटिक का, ब्रह्मपुत्र इसका आंसर हो जाएगा। एक क्वेश्चन पूछा गया था, इनमें से क्यों युद्ध ने भारत में ब्रिटिश का उपनिवेशवाद की नींव रखी है, ठीक है, तो आंसर हो जाएगा प्लासी का युद्ध। ये भी हो गया हिस्ट्री का क्वेश्चन बैटल से। एक क्वेश्चन फिर से देखो, ट्रिग्नोमेट्री पर बेस्ड क्वेश्चन है, ए का मान आपसे पूछा गया था। एक क्वेश्चन, इनमें से किस तिथि को भारतीय राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस यानी national technology day of India के रूप में मनाया जाता है? तो एनटीपीसी में मैं बता दूं, डे से भी क्वेश्चन पूछा जा रहा था कि भाई इस दिन कौन सा दिन मनाया जाता है या फिर ध्यानचंद पुरस्कार किस दिन मिलता है, तो इस टाइप से क्वेश्चन आपके पूछे गए थे। एक क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया था सिंप्लीफिकेशन, ठीक है, ये हो गया मैथ का क्वेश्चन। एक क्वेश्चन पूछा गया था, भारत के पहले उपराष्ट्रपति कौन थे जिन्हें राष्ट्रपति के चुनाव में द्वितीय वरीयता यानी सेकंड प्रेफरेंस मतगणना का द्वारा राष्ट्र राष्ट्रपति चुना गया था, तो वीवी गिरी है, ठीक है, तो ये भी क्वेश्चन हो गया जीके का। एक और क्वेश्चन सिंप्लीफिकेशन है मैथ का पूछा गया था। इकतीस नंबर क्वेश्चन, यदि किसी वर्ग का क्षेत्रफल उसके आयत के क्षेत्रफल के दस गुना के बराबर है जिसकी भुजाएं आपको दे रखा है, तो वर्ग का परिमाप यानी आपसे पेरीमीटर पूछा था, तो ये मैथ का क्वेश्चन हो गया।
एक क्वेश्चन बत्तीस नंबर, साठ वर्ष और उससे अधिक की आयु वाले बुजुर्ग के अनिश्चित बाजार स्थितियों के कारण ब्याज के रूप में प्राप्त आय में संभावित भावी गिरावट से सुरक्षा प्रदान करने हेतु शुरू की गई योजना का नाम बताएं। तो देख लो, प्रधानमंत्री वय वंदना योजना। तो आप देख रहे हो योजना से काफ़ी क्वेश्चन पूछे गए थे एक ही शिफ्ट में, जो अभी मैं एक ही शिफ्ट में दिखा रहा हूँ कितना तरह योजना का क्वेश्चन पूछ लिया गया। तैंतीस नंबर क्वेश्चन, ऑस्कर का सर्वश्रेष्ठ विदेशी भाषा श्रेणी में नामांकित होने वाली अंतिम भारतीय फिल्म कौन सी थी? तो लगान थी। तो ये भी क्वेश्चन जीके का हो गया। इनमें से किस शहर में सिप्रा नदी का घाट पर कुंभ मेले का आयोजन किया गया है? तो उज्जैन। तो ये स्टैटिक का क्वेश्चन हो गया। पैंतीस नंबर क्वेश्चन, यूएन यानी United Nation world wild life का कब मनाया जाता है? तो तीन मार्च को मनाया जाता है। तो देख लो डे वाला क्वेश्चन, वाटर डे कब मनाया जाता है? तो इसी टाइप के क्वेश्चन आपके काफ़ी पूछे गए थे। एक क्वेश्चन छत्तीस नंबर, फिर बजट 2019 में भारत सरकार द्वारा घोषित उस योजना का नाम बताया जिसके तहत छोटे एवं सम्मानित कृषकों को 6000 प्रति वर्ष की गारंटी शुदा आय प्रदान की जाएगी। तो प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना। तो देख सकते हो ये भी जीके का क्वेश्चन हो गया। एक क्वेश्चन आपका ये कथन और निष्कर्ष हो गया, ये रीजनिंग का क्वेश्चन पूछा गया था, कथन और निष्कर्ष है। आपको कथन दे दिया गया था, निष्कर्ष आपको देख के बताना था कौन सा पालन करेगा नहीं करेगा। अड़तीस नंबर क्वेश्चन, संग शक सावंत पर आधारित भारत के राष्ट्रीय कैलेंडर के अनुसार पहले महीने का नाम क्या है जिसे 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को ग्रोगरियन कैलेंडर के साथ साथ अतिरिक्त परियोजना के लिए अंकीकृत किया गया था? तो चैत्र। तो ये भी एक टाइप का जीके क्वेश्चन हो गया। इनमें से किस शहर को भारत का प्रथम बायो रिफाइनरी प्लांट का उदाहरण हुआ, मतलब उद्घाटन हुआ था? तो पुणे में हुआ था। तो ये हो गया आपका करंट अफेयर टाइप का क्वेश्चन। मैथ का क्वेश्चन, कितनी अभाज्य संख्या है जो 50 से कम है? फिर से मैथ का क्वेश्चन, इसको सिंप्लीफाई करना था आपको। फिर एक और मैथ का क्वेश्चन परसेंटेज का पूछा गया था, बेसिक परसेंटेज। तिरालीस नंबर क्वेश्चन, ये क्वेश्चन हो गया रीजनिंग का, ठीक है। अगर इसका मतलब कोड ये है तो आपको ड्रैगन का कोड बताना था उसी हिसाब से। फिर से क्वेश्चन देखो ट्रिग्नोमेट्री का पूछा गया था, सिंप्लीफाई करना था ये ट्रिग्नोमेट्री को। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन, अगर मदर अगर मदर पालन पोषण करना से रिलेटेड है तो उसी तरीका बताओ चिकित्सा यानी डॉक्टर क्या करता है? तो क्यूरिंग करता है यानी उपचार करना करता है। तो ये रीजनिंग का क्वेश्चन हो गया। एक और क्वेश्चन मैथ का पूछा गया था, ये क्वेश्चन टाइम एंड वर्क का हो गया। ए और बी किसी कार्य को 24 दिन में पूरा कर सकते हैं, बी और सी 12 दिन में पूरा कर सकते हैं, और ए बी सी साथ मिलकर उस कार्य को 6 दिन में करेंगे तो ए और सी के द्वारा उस कार्य को करने में कितना समय लगेगा, ये आपसे पूछा गया था। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा पशु हार्मोन है? तो एनिमल हार्मोन कौन सा है ये आपसे पूछा गया था, तो इंसुलिन। एक क्वेश्चन वो साइंस का क्वेश्चन था, निम्नलिखित में किसके कारण काला अजार नामक रोग होता है? तो ये आपका फिर से साइंस का क्वेश्चन, डिजीज से क्वेश्चन हो गया, प्रोटोजोआ। उनचास नंबर क्वेश्चन, फिर से देखो एक सिंप्लीफाई करना था, ट्रिग्नोमेट्री का ही क्वेश्चन।
फिर एक क्वेश्चन और आपका आ गया, ये हो गया रीजनिंग का क्वेश्चन। आपको इस पैटर्न को देख के बताना था इसमें क्या होगा एक्स का मान, ठीक है। एक और क्वेश्चन मैथ का, ठीक है, एक बेसिक अलजेब्रा का क्वेश्चन पूछा गया था, A cube plus B cube का मान पूछा गया था जिसमें दो कंडीशन दे रखा था। एक और क्वेश्चन, पर्यावरणीय संरक्षण एवं जलवायु परिवर्तन संबंधित क्षेत्रों में भारत का वैश्विक नेतृत्व को ध्यान में रखते हुए इनमें से किस संगठन ने भारत को 5 जून 2018 को आयोजित किए जाने वाले विश्व पर्यावरण दिवस यानी के लिए वैश्विक मेजबान के तौर पर चुना था? तो ये एक टाइप का करंट अफेयर हो गया, ठीक है। करेक्ट आंसर जाएगा United Nation Environment Programme UNEP। एक क्वेश्चन आपका रीजनिंग का हो गया, ठीक है, फिल इन the blanks वाला क्वेश्चन है रीजनिंग का। चौवन नंबर क्वेश्चन देखो क्या लिखा, कौन सा संगठन कोलकाता में स्थित अपने मुख्यालय और सोलह क्षेत्रीय स्टेशनों के साथ भारत के प्राणी संसाधनों के संरक्षण के लिए जिम्मेदार है? तो ये आपका आंसर आ जाएगा zoological survey of survey of India. तो एक टाइप का जीके का क्वेश्चन हो गया ये वाला, बस घुमा के दिया गया। चलो पचपन नंबर क्वेश्चन देखेंगे, भारत ने सड़क इंफ्रास्ट्रक्चर क्षेत्र में तकनीकी सहयोग प्राप्त करने के लिए मार्च 2019 में किस देश का सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय के साथ एक एमओयू हस्ताक्षरित किया था? तो ऑस्ट्रेलिया के साथ किया था। तो ये एक टाइप का जीके का क्वेश्चन हो जा रहा है, या नहीं मतलब जीके बोल रहा हूँ, माफ़ी चाहूँगा। करंट अफेयर का क्वेश्चन हो गया। करंट अफेयर से भी क्वेश्चन आपके जो बहुत हाईलाइटेड क्वेश्चन होते हैं वो पूछे जाते हैं। एक क्वेश्चन आपका ये रीजनिंग का हो गया, त्रिभुज का संख्या बताना था, काउंट करना था, काउंटिंग फिगर से क्वेश्चन। एक और क्वेश्चन मैथ का हो गया, टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन हो गया। ए और बी साथ में मिलकर बीस दिन में करते हैं, बी अकेला साठ दिन में करेगा तो ए कितना दिन में करेगा। एक और क्वेश्चन जो कि एक छोटा सा परसेंटेज का क्वेश्चन है, बेसिक क्वेश्चन है परसेंटेज का। फिर एक और क्वेश्चन, ए किसी कार्य को बीस दिन में करेगा, बी तीस दिन में करेगा, तो दोनों मिलकर कितना दिन में करेगा, तो ये भी टाइम एंड का टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन हो गया। तो आप देख सकते हो टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन अभी तक काफी क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं सेम शिफ्ट में। इनमें से किस वर्ष 2020 में कला के लिए पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था, तो ये अजय चक्रवर्ती हो जाएगा इसका आंसर। तो ये भी एक टाइप का करंट अफेयर हो गया, करंट अफेयर 2020 का, क्योंकि 21 में पेपर हुआ था ना, तो 2020 का करंट अफेयर पूछा गया था, 19 का भी पूछा गया था और 18 तक का भी पूछा गया था। तो दो तीन साल पहले तक का एकदम हाईलाइटेड जो एकदम इंपॉर्टेंट करंट अफेयर है तो वो आपका पेपर में बन जाता है। चलिए एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, इनमें से किसे मंत्रालय में ई सहज नामक वेबसाइट लॉन्च की है जो संगठन, फार्मों, कंपनियों, व्यक्तियों को कहीं से भी इंटरनेट के माध्यम से सिक्योरिटी के लिए आवेदन करने का अनुमति प्रदान करती है? तो ये गृह मंत्रालय है। और ये भी देख लो जीके का क्वेश्चन है जो कि एक टाइप का करंट अफेयर का ही क्वेश्चन था। क्लियर। चलो एक क्वेश्चन आपसे फिर से मैथ का पूछा गया था, बासठ नंबर क्वेश्चन, सिंप्लीफिकेशन टाइप का क्वेश्चन था। नेक्स्ट तिरसठ नंबर क्वेश्चन, इनमें से किसे किस किस वर्ष में ए आर रहमान ने दो ऑस्कर जीते? तो 2009 में जीता था। ये भी अवार्ड से रिलेटेड क्वेश्चन हो गया। चलिए नेक्स्ट देखेंगे, एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, पार्क में टहलती हुई किसी महिला को देखते हुए एक व्यक्ति ने कहा यह महिला मेरे पिता की बहन की बेटी है, महिला का उससे व्यक्ति से क्या संबंध है? तो ये क्वेश्चन हो गया रीजनिंग का, ठीक है, ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन हो गया। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन पैंसठ नंबर क्वेश्चन है, ये देखो, दिए गए पैटर्न को ध्यानपूर्वक अध्ययन करें और उस संख्या का चयन करें जो इस प्रश्न का स्थान पर आ सकता है। तो ये रीजनिंग का क्वेश्चन हो गया, आपको देख के बताना था। चलिए एक क्वेश्चन पूछा गया था, चार स्मारक सूचीबद्ध किए गए हैं, इनमें से तीन किस तरह से संगत है और एक असंगत है। तो ये ऑड वन का क्वेश्चन हो गया, तो ये भी आपको पूछा गया था, तो आंसर हो जाएगा स्मृति स्थल। नेक्स्ट क्वेश्चन सड़सठ नंबर, फरवरी 2003 में किस मंत्रालय के अंतर्गत राष्ट्रीय पुंडीलिपि मिशन, ठीक है, पुंडीलिपि मिशन आपका स्थापना की गई थी, ये आपका क्वेश्चन पूछा गया था। तो संस्कृति मंत्रालय, तो मंत्रालय से भी काफ़ी क्वेश्चन पूछा गया, जैसे कि आप देख सकते हो। चलो एक क्वेश्चन ये आपका सिंप्लीफिकेशन का पूछा गया था अड़सठ नंबर। नेक्स्ट यहाँ पर बोला एक अंतरण में होने वाला लाभ क्रय मूल्य का 20% है, यदि क्रय मूल्य 5% की वृद्धि होती है परंतु विक्रय मूल्य का समान बना रहता है तो लाभ प्रतिशत में कितनी कमी होगी, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया था। प्रॉफिट लॉस का क्वेश्चन है मैथ का। चलिए एक क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित में क्या केवल पादप कोशिकाओं में पाया, पाया जाता है, यानी कौन सा आपका प्लांट सेल में पाया जाता है, ये क्वेश्चन साइंस का पूछा गया था। चलिए नेक्स्ट इकहत्तर नंबर क्वेश्चन, थोड़ा जूम कर देता हूँ। यह है संख्या चौदह को अंकों को उल्टा देने पर संख्या में सत्ताईस की वृद्धि हो जाती है। दो अंकों वाली ऐसी अन्य कितनी संख्या है जिनके अंकों को उल्टा देने पर उनमें सत्ताईस की वृद्धि हो जाती है। तो ये मैथ का क्वेश्चन और ज़बरदस्त क्वेश्चन है। मुझे याद है जब मैं एनालिसिस कर रहा था एनटीपीसी के समय में, ये क्वेश्चन मैंने आपको कराया था। चलो एक क्वेश्चन ये आपका एलसीएम से था, लघुत्तम संप्रवर्तक था, तीनों का एलसीएम निकालना था, मतलब तीनों का एलसीएम दे रखा था और आपसे उसको निकालना था, एक्स का मान पूछा था। चलो तिहत्तर नंबर क्वेश्चन, सिक्किम को भारतीय संघ में किस संवैधानिक संशोधन के द्वारा शामिल किया गया है? तो ये संविधान से क्वेश्चन हो गया। एक क्वेश्चन, निम्नलिखित में किस संगीतकार को 2008 में best contemporary world music album global drama project पुरस्कार का सम्मानित किया गया था? तो जाकिर हुसैन। तो देख सकते हो अवार्ड से भी क्वेश्चन काफ़ी पूछे गए थे। एक क्वेश्चन आपका मैथ का हो गया, सिंप्लीफाई करना था, पाँच, पाँच बटा सोलह और इसके व्युत्क्रम के बीच का धनात्मक अंतर पूछा था, डिफरेंस यानी। छिहत्तर नंबर क्वेश्चन, यदि वस्तु को अगर 200 में खरीद कर साढ़े तीन सौ में बेचे तो इससे होने वाला लाभ प्रतिशत पूछा गया था, प्रॉफिट लॉस का क्वेश्चन था आपका। सतहत्तर नंबर क्वेश्चन, चार अक्षर समूह सचबुद्ध किए गए, इनमें से तीन किस तरह के संगत है, एक असंगत है, तो ऑड वन आउट है, रीजनिंग का क्वेश्चन है। चलो किसी घड़ी के सेकंड वाली सुई छः घंटे में कितनी बार बारह पर आती है, तो ये भी रीजनिंग का क्वेश्चन है, तीन सौ साठ।
बार। एक और क्वेश्चन हो गया, कथन और निष्कर्ष से क्वेश्चन पूछा गया था, नवासी नंबर क्वेश्चन। एक क्वेश्चन पूछा गया था, हॉल्ट मैकेंजी ने भारत में राजस्व संग्रह के निम्नलिखित में कौन सी विधि विकसित की थी? तो ये आपका हो जाएगा मालावरी सिस्टम। तो ये हो गया जीके का क्वेश्चन, अस्सी नंबर क्वेश्चन। इक्यासी नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक को हेली हेलिकोबेटर पाइलोरी नामक बैक्टीरियम जो पेस्टिक अल्सर के लिए उत्तरदायी है की खोज के लिए फिजियोलॉजी एंड मेडिसिन के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो देखो नोबेल पुरस्कार से क्वेश्चन पूछा गया था, आंसर हो जाता है आपका रॉबिन वेरेन और आपका बेरी मार्शल। ठीक है, बिरासी नंबर क्वेश्चन, पहली सोशल मीडिया साइट कौन सी थी? तो सिक्स डिग्री। तो ये भी जीके का क्वेश्चन एक बन गया। चालीस के बीस परसेंट किस संख्या का पचास परसेंट जोड़ने पर प्राप्त का योग बीस है? तो ये आपका मैथ का क्वेश्चन हो गया, एक छोटा सा सिंप्लीफिकेशन हो गया बेसिक सा। चौरासी नंबर क्वेश्चन, उस गवर्नर जनरल का नाम बताया जिसने पारामाउंटेसी नामक नीति का आरंभ किया था? तो लॉर्ड हेस्टिंग। तो ये हो गया हिस्ट्री का क्वेश्चन आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक सेकेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था एम एस डॉस का ऑपरेटिंग सिस्टम है जिसमें डैश होता है, तो क्या होता है? कमांड लाइन इंटरफेस। तो ये कंप्यूटर का भी क्वेश्चन आपका चालीस मतलब चालीस क्वेश्चन का ही अंदर होता है, कंप्यूटर में भी एक दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक क्वेश्चन आपका पूछा गया था डीआई से, डेटा इंटरप्रिटेशन से, और डेटा इंटरप्रिटेशन तो ग्रुप डी और एनटीपीसी दोनों में पूछा गया था भर भर के। देखो सतासी नंबर क्वेश्चन, छियासी नंबर क्वेश्चन भी और सतासी नंबर क्वेश्चन भी, ये भी आपका दोनों ग्रुप क्या बोलते हैं डेटा इंटरप्रिटेशन से है। नेक्स्ट अट्ठासी नंबर भी देखो, तीन क्वेश्चन डीआई से अभी तक देखने मिल गया। और देखो नवासी नंबर भी क्वेश्चन देखो, चार क्वेश्चन आपका डीआई से भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, नवासी नंबर भी। नब्बे नंबर ये क्वेश्चन हो गया रीजनिंग का, ट्री अगर इससे संबंधित है तो बताओ इसका संबंधित किससे होगा, नब्बे नंबर। ये हो गया आपका वेन डायग्राम से क्वेश्चन, ठीक है, आपको बताना है। चलिए बानवे नंबर क्वेश्चन, ये हो गया मिसिंग नंबर से क्वेश्चन रीजनिंग का, आपको क्वेश्चन मार्क का बताना है कि क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चार संख्या सूचीबद्ध की गई, इनमें से तीन किसी एक तरह का संगत तो असंगत असंगत का क्वेश्चन हो गया रीजनिंग का, ये भी कौन सा ऑड वन है बताना है आपको। 94 नंबर, चार संगीतक वाद्ययंत्र सूचीबद्ध किए गए, इनमें से तीन किस तरह का संगत है और एक असंगत है, तो ये देख लो फिर से ऑड वन आउट है। रीजनिंग का क्वेश्चन जरूर है बट कॉन्सेप्ट जो है वो जीके का म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट पर लेकर बनाया गया, ठीक है। एक और क्वेश्चन, निम्न निम्न आरेख एक विद्यालय में उन छात्रों की संख्या को दर्शाता है जो विभिन्न भाषाओं बोल सकते हैं, तो देख लो ये भी आपका वेन डायग्राम पर रिलेटेड क्वेश्चन है, फ्रेंच बोलने वाले का संख्या पूछी आपसे।
96 नंबर क्वेश्चन, जॉन और जॉन और जेनी उत्तर की ओर मुंह किए हुए एक बिंदु पर खड़े हैं। जॉन सुबह जेनी से अलग होकर 15 मिनट में 3 किलोमीटर पश्चिम की ओर चला और उसके बाद 25 मिनट 4 किलोमीटर दक्षिण की ओर चला। तो जॉन से मिलने के लिए जॉनी को न्यूनतम कितनी दूरी तय करनी होगी? तो ये डिस्टेंस हो गया क्वेश्चन, ठीक है। रीजनिंग का क्वेश्चन हो गया, डिस्टेंस है कि कौन जॉन और जेनी के बीच में कितना का डिस्टेंस है, तो रीजनिंग का क्वेश्चन हो गया ये वाला। वो टाइम एंड डिस्टेंस वाला क्वेश्चन नहीं है मैथ का, रीजनिंग का डिस्टेंस से क्वेश्चन है। एक क्वेश्चन ये आपका पूछा गया था संतानवे नंबर क्वेश्चन, ऊपर तालिका में कौन सी दो संख्या ए और बी के जगह लेगी, तो ये भी हो गया मिसिंग नंबर का क्वेश्चन रीजनिंग का। 98 नंबर क्वेश्चन, दिए गए पैटर्न को ध्यानपूर्वक अध्ययन करें और उस संख्या का चयन करें जो इस प्रश्नवाचक के स्थान पर आ सके, तो ये भी हो गया क्या किसका, ये भी हो गया एक रीजनिंग का क्वेश्चन मिसिंग नंबर से। 99 नंबर क्वेश्चन आपको यहाँ पर बताना था, तो ये क्या हो गया, सीरीज हो गया, ये भी आपका क्या हो गया, रीजनिंग का क्वेश्चन हो गया। चलिए 100 नंबर क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है, एक फोटो की ओर इशारा करते हुए जॉन ने कहा वो मेरी माँ की बहन का पति का इकलौती नातिन है, तो बताओ फोटो वाले व्यक्ति का जॉन से क्या संबंधित है। तो ये हो गया फिर से आपका क्या ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन हो गया, इंगित करने वाला क्वेश्चन जो इंगित करके पूछता है कि उससे से क्या से क्या रिलेशन है, तो ये हो गया हंड्रेड नंबर क्वेश्चन। तो ये पूरे सौ क्वेश्चन जो मैंने आपको दिखाया, आपको समझ आ गया होगा कि कहाँ कहाँ से किस टाइप से क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं। बट मैं कहता हूँ कि आपको भी खुद से सारे शिफ्टों का क्वेश्चन अगर आप अच्छे से एनालिसिस कर पाओगे तो आपको खुद पता चल जाएगा कि भाई एग्जामिनर किस किस तरीके से क्वेश्चन आपको एक ही शिफ्ट में कोई चैप्टर से ज़्यादा देखने को मिल जाता है, कोई शिफ्ट में कोई कम क्वेश्चन देखने मिलता है। तो ये जब आप एनालिसिस अच्छा से करोगे ना तब आपको अच्छे से सब कुछ समझ आएगा, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पर उम्मीद करता हूँ चीज़ें आपको समझ आ गई होगी। बात बाकी अब आप लोग मुझे कमेंट करो कि मैं किस तरीके से आप लोगों को आगे हेल्प कर पाऊंगा, ठीक है। तो चलिए फिलहाल यहाँ पर वीडियो को वाइंड अप करते हैं, मिलते हैं फ्रेंड किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।